नमस्कार, मैं सचिन और आप देख रहे हैं Bihar News Express. बिहार विधानसभा चुनाव की सुगबुगाहट तेज हो रही है। ऐसे में Bihar News Express की टीम हमेशा आपको जो भी विधानसभा क्षेत्र के भावी प्रत्याशी हैं, जो मजबूत दावेदार हैं, उनसे आपको रूबरू कराती है। और आज हमारे साथ Bihar News Express के साथ एक ऐसे प्रत्याशी जुड़ रहे हैं जो नाम के मोहताज नहीं है, बीजेपी के कद्दावर नेता माने जाते हैं, siwan bjp के बड़े नेता हैं, siwan bjp के पूर्व जिलाध्यक्ष हैं, पूर्व एमएलसी हैं। हम बात कर रहे हैं मनोज सिंह जी की। तो सबसे पहले सर, आपका Bihar News Express में स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी।
पहला सवाल कि आप फिर रघुनाथपुर से दावेदारी कर रहे हैं, पिछला चुनाव आपने हारा था, आखिर क्या कमियां रही कि आपकी हार हुई?
देखिए, उस समय यूपीए का मजबूत गठबंधन था, उसके अगुआ माननीय नीतीश कुमार जी थे, जिसकी वजह से हम लोगों की हार हुई। हम लोगों को एनडीए में नेता का चुनाव नहीं हुआ, नेता के नाम की घोषणा नहीं हुई, ये भी कारण था हम लोगों के चुनाव हारने का।
देखा जाए तो रघुनाथपुर के जो राजद विधायक है बिहारी शंकर यादव, वो तो उनका दावा है कि जो भी सड़कें खराब थी सड़कें बनवाई, उद्योग लगाने की बात कर रहे हैं कि दिल्ली की एक कंपनी से बात हुई है, उद्योग लगेगी, स्वास्थ्य के जो भी सुविधा है वो बेहतर हुए, माने स्वास्थ्य शिक्षा सभी काम सभी क्षेत्रों में अच्छा काम हुआ है। तो आपको क्या लगता है कि क्या उस लायक काम हो पाया है?
देखिए, इंडस्ट्री के लिए किसी एक विधायक और एक सांसद से इंडस्ट्री नहीं लगता है। इंडस्ट्री के लिए सरकार पॉलिसी बनाती है, राज्य सरकार और केंद्र सरकार, उसके आधार पर उद्योगपति कहीं भी जाते और आते हैं। उसको छूट चाहिए, उसको ज़मीन चाहिए, उसको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, उनको बिजली चाहिए, उनको रॉ मटेरियल चाहिए। इसके लिए बहुत सारा चीज़ है जो कि बिहार में अनुकूल नहीं है। लेकिन सिवान में अभी बिजली की निर्बाध सप्लाई हो रही है। इंडस्ट्री अगर लगता है तो उसको बिजली पूरी मिलेगी, पहली बात। दूसरी बात कि ज़मीन का अभाव है पूरे बिहार में। यहाँ पर आबादी ज़्यादा बिहार में और ज़मीन कम है। अगर कोई इंडस्ट्री लगता है तो उसको ज़मीन पर लगना चाहिए, पहले तो आसमान में लगेगा नहीं। तो ज़मीन पर लगाने के लिए ज़मीन चाहिए जो कि सस्ता ज़मीन चाहिए, जो हमारे पास नहीं है। अगर हम सरकार हमारी अनुदानित दर पर ज़मीन दे भी देती है तो उसके लिए बड़े उद्योगपति टाटा, बिरला, रिलायंस वगैरह वगैरह को लाना पड़ेगा। छोटे इंडस्ट्री से रोज़गार नहीं ख़त्म होगा। फिर भी मैं इसको इस पक्ष में हूँ कि छोटे उद्योग लगाना चाहिए, कुटीर उद्योग लगना चाहिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कौशल का सदुपयोग हो और रोज़गार मिले। हम भी प्रयास करेंगे, अगर हमारी, हमें रघुनाथपुर की सम्मानित जनता अगर विजयी बनाती है तो हम भी प्रयास करेंगे कि छोटे-छोटे उद्योग को प्रोत्साहित किया जाए, छोटे-छोटे इन्वेस्टर को बुलाया जाए और इंडस्ट्री लगाया जाए, और उसमें हम लोग सफल भी होंगे। अब इनका जो बात है राजद विधायक जी का, तो, तो अब उनका पाँच साल बीत गया। अभी बात हुआ है दिल्ली से और दिल्ली का उद्योगपति आएगा तब तक मालूम हुआ कि ये चले गए। तो इस स्थिति में वो तो लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं कह करके। उनका उद्योगपति कहाँ है? अभी तक तो आया नहीं ज़मीन पे, ना ही ज़मीन लिया, ना ही सरकार को कोई प्रपोजल दिया, अगर सरकार को प्रपोजल दिया हो तो बताएं।
विकास की बात करते हैं कि सड़कों का जाल बिछाया, जितनी भी सड़कें हैं वो सब बन चुकी है, एक भी ऐसी सड़क नहीं है जो ख़राब है। बिजली के विभाग, बिजली के क्षेत्र में भी उन्होंने गिनाया कि बहुत अच्छा काम किया और सिवान जिला से बेहतर बिजली अभी रघुनाथपुर को मिल रही है। तो क्या आपको लगता है कि पाँच सालों में ये सब विकास?
बहुत देखिए देखिए मैं बताना चाहता हूँ उनको, चूँकि राजद से हैं और राजद की सरकार में जो सड़क की स्थिति थी और नीतीश कुमार की सरकार में जो सड़क की स्थिति है, दोनों का कंपेरिजन वो अच्छा किए हैं। और उन्होंने जो एनडीए की सरकार को सड़क के मामले में अच्छा कहा है, यही सही है, यही सच्चाई है। उनके राज में <clears throat> सड़क नहीं थी, बिजली नहीं था, पानी नहीं था, कानून व्यवस्था नहीं थी। इस सरकार में, एनडीए की सरकार में सब कुछ है। इसी सरकार का काम का वो गुणगान कर रहा है।
चलिए, एक बहुत बड़ा चर्चा था पिछली विधानसभा में, आपका जो विधानसभा क्षेत्र है वो, वो पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन का भी विधानसभा क्षेत्र है और आपका भी है। कभी आप दोस्त हुए थे, आज तकरार है, दरार है, लेकिन एक चर्चा थी कि इस विधानसभा क्षेत्र पे शहाबुद्दीन ने अपने पूरे समर्थकों से कहा था कि ये विधानसभा चुनाव हर हाल में जितनी है मनोज सिंह को हरानी है। तो क्या लगता है वो चुनाव आप शहाबुद्दीन के कारण हारे या फिर?
देखिए, शहाबुद्दीन का भी अपने लोगों पर पकड़ है। उसका कारण यह है कि अपने लोगों के लिए उन्होंने कुछ किया है और जब आप स्वाभाविक है कि अपने लोगों के लिए कुछ कीजिएगा तो आपके लोग भी आपके लिए करेंगे। उनके आदेश पर राष्ट्रीय जनता दल के कदावर नेता हैं तो राष्ट्रीय जनता दल अपने लोगों से कहते हैं कि राष्ट्रीय जनता दल को वोट दिए तो लोगों ने वोट दिया। ये स्वाभाविक प्रक्रिया है। उस समय के तात्कालीन हमारे जो लोग थे उन्होंने अपने लोगों पर प्रभाव नहीं जमाया, इसलिए वोट नहीं मिला। लेकिन मुख्य कारण ये नहीं है। मुख्य कारण ये है कि राष्ट्रीय जनता दल का जो शहाबुद्दीन का वोट है वो उनके साथ रहा और नीतीश कुमार का वोट भी उनके साथ कन्वर्ट हो गया, जिसका परिणाम हुआ कि नीतीश कुमार और लालू यादव का वोट जब जुड़ा तो वोट का परसेंटेज बढ़ गया। अगर नीतीश कुमार हम लोगों के साथ होते तो हम लोगों का परसेंटेज ज़्यादा होता।
रघुनाथपुर जो सीट है वो कभी अभी जो है काफ़ी हॉट सीट हो गई है, चर्चा में आ गई है, क्योंकि भाजपा के पूर्व सांसद आपके ओमप्रकाश यादव हैं, उनके पुत्र भी हैप्पी यादव जो हैं यहाँ से दावेदारी कर रहे हैं और लगातार आपको चुनौतियाँ देने की बातें कर रहे हैं। कई सोशल मीडिया और अखबारों में भी ये बातें सामने आ चुकी हैं, उसको आप किस तरह से लेते हैं?
देखिए, हमको क्या चुनौती देंगे, हमको क्या चुनौती देंगे, हम तो उनके पिताजी से पूछना चाहेंगे आपके माध्यम से कि आप और उनसे भी कि अपने पिताजी के 10 साल के कार्यकाल में रघुनाथपुर की उपलब्धि वो जनता को बताएं और क्षेत्र में घूमें। रही बात कि वो टिकट मांगते हैं तो उनको मांगना चाहिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, चूँकि पार्टी है, प्रजातांत्रिक पार्टी है, इसमें सबको टिकट मांगने का अधिकार है, लेकिन किसी को दबा करके किसी को नहीं मांग सकता।
वो दस साल हमसे कहे थे कि दस साल हमने दरौंदा का तैयारी किया, लेकिन किसी कारणवश दरौंदा अब नहीं रहा तो हम रघुनाथपुर में आए। तो रघुनाथपुर की जनता उनसे पूछेगी कि आप दस सालों में एज ए सांसद आपने क्या किया? हुसैनगंज प्रखंड में, हसनपुरा प्रखंड में, रघुनाथपुर प्रखंड में आपकी दस साल की उपलब्धि गिनाइए और वोट मांगिए। वो तो हमेशा शहाबुद्दीन को बोल करके और वोट मांगते रहे, तो वो तो नहीं चलेगा। कोई भी हो, हम शहाबुद्दीन का नाम ले करके कि शहाबुद्दीन ने ये किया इसलिए हमको वोट दीजिए, वो किया इसलिए वोट दीजिए, नहीं। अब काम होगा आपने क्या किया उस पर बात होगी, आप क्या करेंगे उस पर बात होगी। जो जीता है वो काम बताए कि मैंने पाँच साल दस साल में ये किया। जो जीतेगा वो लड़ेगा, वो बताएगा कि मैं ये ये करूँगा। उसके आधार पर रघुनाथपुर की जनता डिसीजन लेगी।
चलिए, देखा जाए तो siwan ke purw सांसद जो ओमप्रकाश यादव और आप में इनडायरेक्टली, डायरेक्टली तो कभी नहीं हुआ, इनडायरेक्टली हमेशा नोकझोंक देखने को मिलती है, कटाक्ष एक दूसरे पे देखने को मिलता है। तो क्या इससे बीजेपी सिवान में कमज़ोर होती है? क्योंकि अक्सर देखा जाए तो भाजपा सांसद ओमप्रकाश यादव, उनके पुत्र हैप्पी यादव आप पे कटाक्ष करते हैं और आपके द्वारा, आपके लोगों के द्वारा उन पर कटाक्ष किया जाता है इनडायरेक्टली, तो इसका कितना असर पड़ता है?
देखिए देखिए पहले वो 2009 में निर्दलीय चुनाव जीते थे, उस समय मैंने उनका समर्थन किया था, आपने भी देखा। 2009 ही में मैं इलेक्शन चुनाव विधानसभा विधान परिषद का लड़ा तो उन्होंने मेरा विरोध किया। 2011 में मेरा गैस एजेंसी है, उसमें उन्होंने विरोध किया। 2017 में एक हरिशंकर हत्याकांड हुआ, उसमें उन्होंने हमारा विरोध किया। 2017 में हम कोऑपरेटिव बैंक का चुनाव लड़े, उसमें उन्होंने हमारा विरोध किया। और मेरा बताइए जो मैं कब विरोध किया, वही बता दें। आप भी बताइए, तीसरी आंख है, चौथा स्तंभ है आप, आप ही बताइए कि मैं कब उनका विरोध किया। जो मैं चौदह में चुनाव लड़ा जनता दल यूनाइटेड से, तो चुनाव लड़ना विरोध करना नहीं हुआ, चुनाव लड़ना विरोध करना नहीं हुआ। मुझे पार्टी से टिकट मिला, मैं चुनाव लड़ा, लेकिन वो पीठ पीठ पर छुरी मारते हैं और वो जो मुझे आता नहीं, मैं सामने लड़ता हूँ। ये अंतर यही है। आप हमने जो गिनाया, मैंने जो जो गिनाया वो गिना दे कि नहीं मैं नहीं किया। मैंने कभी एक पर फ्रंट पर आकर साथ दिया। आप लोग देखें, उनके लिए 2009 में मैं पार्टी से निकाला गया था, कभी हमारा तो यही नहीं किया मुझे।
चलिए, इस बार आपका क्या प्लान है? रघुनाथपुर विधानसभा के भावी प्रत्याशी हैं, टिकट मिलता है तो क्या स्टैंड रहेगा, क्या प्लान रहेगा रघुनाथपुर के लिए?
देखिए, पहली बात कि मैं भारतीय जनता पार्टी का सिपाही हूँ। अगर हमें टिकट नहीं मिलती है किसी कारणवश, तो जिसको टिकट मिलेगा मैं उनके साथ कदम से कदम मिलाकर चलूँगा और उनको जिताने का काम करूँगा। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी बड़ी पार्टी है, जिस लायक मुझे समझेगी उस समय हमको देगी। जब किस्मत में मेरे होगा तो मुझे मिलेगा, और अगर टिकट मिलता है तो जो लोग नहीं दिए थे अगले बार, हम उनके दरवाजे पर भी जाएंगे, अपनी फरियाद लेकर के उनसे आग्रह विनती करेंगे कि हमें एक बार मौका दीजिए और रघुनाथपुर का तस्वीर तकदीर बदलने का मौका दीजिए। हम से जो बन पड़ेगा हमारी सरकार और हम करेंगे। हम पर लोग विश्वास व्यक्त करेंगे तो हमें चुनाव जिताएंगे।
तो एक बड़ा चर्चा है, मोहम्मद कैफ उर्फ बंटी जो राजद के नेता हैं वो चुनाव मैदान में है, तो ऐसा राजद के नेताओं द्वारा कहा जाता है कि मनोज सिंह के भाई धनंजय सिंह से उनका संबंध है और मनोज सिंह को चुनाव जिताने के लिए उनको खड़ा किया गया है।
ऐसी कोई बात नहीं है। कैफ बंटी सब लोग जानते हैं कि राष्ट्रीय जनता दल के नेता हैं, मैं भी जानता हूं। अगर इसके अलावा मैं कुछ नहीं जानता हूं। उनकी माताजी वार्ड पार्षद हैं, इसलिए धनंजय सिंह से है, लेकिन मेरे स्तर पर ऐसा कुछ नहीं है। और वो नौजवान हैं, लड़ सकते हैं, कौन रोकेगा उनको। और राष्ट्रीय जनता दल के नेता हैं, ये सब लोग जानते हैं, कभी बीजेपी में शामिल नहीं हुए। तो मुझे अपनी पार्टी से मतलब है, लोग बदनाम करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं।
तो किससे टक्कर है? हरिशंकर यादव, राजेश यादव, मोहम्मद कैफ और बंटी, किससे आपकी टक्कर है?
देखिए, राष्ट्रीय जनता दल से जो आएगा लड़ाई मुख्य रूप से उसी से होगी। अब परिस्थिति क्या बनती है उस समय, हो सकता है इंडिपेंडेंट भी आ जाए आगे, जैसे कि दरौंदा में व्यास सिंह ने जीता तो इंडिपेंडेंट से भी लड़ाई हो सकती है। लेकिन आज के तारीख में राष्ट्रीय जनता दल और एनडीए और यूपीए ये आमने सामने है। राष्ट्रीय जनता दल और भारतीय जनता पार्टी रघुनाथपुर से आमने सामने रहेगी।
क्या अपील करेंगे रघुनाथपुर विधानसभा के लोगों से?
सचिन, रघुनाथपुर की जो जनता जिसने मुझे पचास हज़ार चार सौ इक्कीस वोट दे करके अगली बार द्वितीय स्थान दिलाया, मैं उनके अलावा उनको भी और जो हमें नहीं दिए किसी कारणवश, इस बार उनसे भी आग्रह करेंगे कि हम पर विश्वास व्यक्त कीजिए और एक सेवा करने का मुझे मौका दीजिए ताकि रघुनाथपुर की जनता का मैं सेवा कर सकूं।
चलिए, हमारे साथ मनोज सिंह जी थे, काफ़ी शानदार तरीके से हमारे सवालों का जवाब दिया। साथ ही लोगों से ये रघुनाथपुर विधानसभा की जनता से ये अपील किया कि हमारा एक बार साथ दे, विश्वास दे और हमें जिताकर विधानसभा भेजे ताकि हम आपकी आवाज़ों को उठा सकें। Bihar News Express के लिए सचिन कुमार, सिवान।